दोस्तो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है अपने ही यूटीब चैनल टेट फॉर प्रॉफिट में चैनल जो की टोटली डेडिकेटेड है आप लोगों के लिए फ्री आफ कॉस्ट टेडिंग सिखाने और समझाने के लिए दोस्तो बिटकॉइन नया ओल टाइम हाई क्रियेट कर दिया है यानि की सारी क्रिप्टो करिंसी का शेहनशा बाश्या राजा जो भी है बिटकॉइन उसने अपने नया ओल टाइम हाई को चुआ है काफी कहास लगने लगे थे कि बिटकॉइन नीचे आएगा यहां से इसका ट्रेंट रिवर्स हो जाएगा लेकिन आप जाकर देखो पिछले वीडियो में शौट टम में इसको थोड़ा अब यरिज बताया था लेकिन लॉंग टम में इसको बुलिज बताया था दोस्तों भ 22 में जनवरी है 2022 फरवरी ठीक तो यहां से अगर हम मार्केट कैप की बात करते हैं तो देख सकते हैं कि काफी ज़्यादा है बढ़ती ही चली जा रही है डॉमिनंस बीटीची का देखते हैं तो 53.7 इठेरियम का डॉमिनंस 12.2 ठीक है क्रिप्टो करन्सियां भी काफी ज़् ग्रीची करन्सियां इस वीडियो पर बने लएना ध्यान से देखना कि नाम काफी बढ़े हैं दोस्तों पिर बोल देता हूँ जैसे कि थम्निल पर तो वो कोई क्लिक बेट थम्निल नहीं है वाकई उन क्रिप्टो करन्सियां बहुत बढ़े हैं आप जब देखोगे उनके किस तरह से आपको पूरा डेटा दिखाऊंगा उसके बाद आपको चार्ट पर भी ले जाऊंगा तो वीडियो पर बने रहे न ध्यान से देखना जो लोग नए हैं पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नोडिफेकेशन बिल को अन कर लेना उससे हो गई कि आपको हमारे दोरा दी जारी जो भी अपडेट से वो लगतार मिलती रहेगी तो चलो दोस्तों चलते हैं चार्ट पर जहां दोस्तों ट्रस्ट वालेट टोकन आप देख सकते हो ट्रस्ट वालेट टोकन अगर इसकी रहें की बात करोग तो 283 प्राइस की बात करोग तो का बहुत ही शॉर्ड में इसको डिस्क्राइब करूँगा कैसे क्यों इसका नाम बढ़ा है जैको होता यह है कि एक सेंट्रलाइज एक्चेंज होता है जैसे कि बाइनेंस हो भी ग्लोबल इस तरीके के एक्चेंजेस होते हैं औक यह हैं जईक्षेंज हैं फो इस कि एक उसका जाएं जाइक सी तरीके बीटकॉइन्ट्राइज होता है जैसे कि पाइन्टकेक स्वाइप ऊसके लावा यूनी उसके अलावा काफी exchanges, वन इंच ठीक, तो इन सब exchanges को कहां पर कैसे, जब बाई करना होता है, इसमें से कुछ कोई चीज स्वेंप करनी होती है, means, जैसे नहोता है कि यूनि स्वेंप पर जाकर ये चीज स्वेंप कर लो, पैंकेक पर जाकर ये स्वेंप कर लो, ये कोई तो उस जहांपर मैंने बताने कोशिश की थी कि Safe Mars को Safe Moon को किस तरह से बाई किया जाएगा तो वहाँ पर आपने देखा था कि बीच में जो Mediator का काम किया था उसने किसने किया था? Trust Wallet ने हम थे, हमें Pancake से या किसी भी एक्चेंज से हमें उस Coin को Swipe करना था तो उसको बीच में हम दोनों को मिलाया किसने था वो मिलाया था ट्रस्ट वालेट ने तो यहाँ पर यह वालेट जो हमारा है यह काफी बड़ा रूल अदा कर रहा है आने वाले वक्त में दोस्तों इसका प्राइज मेरे हिसाब से बहुत होगा यह मेरी अपनी अनलेसेस है लोग इसको गलत बदा सकते हैं वो उनका अपना आउटलूक है लेकिन यह मेरा अपना अनलेसेस है कि आने वाले टाइम में बहुत अच्छा घासा प्राइज हो सकता है ट्रस्ट वालेट तो देखो बेसिकली यहाँ पर काफी ज़्यादा कम पर मिल रहा है सबसे बड़ी चीज है कि बाइनेंस की स्मार्ट चेन पर है बाइनेंस एक्चेंज पर लिस्टेड भी है और उसके अलावा यहाँ पर अगर हम इसकी अगर हम टोटल सप्लाई की बात करते है तो कुछ इस तरह का हमें नजारा नजारा आता दो कितना अधा पर यहाँ पर कम था उपर गिया नीचे आया फिर यहाँ पर उपर गिया तो यह रेजिटेंस को फेस कर रहा है तो तो यहां से हम इसको थोड़ा सा इसका आल टाइम हाई भी देख लेते हैं तो लगबग म 99.006478 cent ठीक है इतना यहां तक लो लगाय था अब यहां पर दुस्तों बाद बनती है कि किसको करना क्या है इसको कैसे बाई करना है तो बाई SIMPLE है दोस्तों Binance Exchange पर लिस्टेड है, वहाँ से buy कर सकते हो, ना हो तो Trust Wallet की इसकी जो application हो, उसको download कर लो, किसी भी BNB coin से इसको swap कर सकते हो, वहाँ से भी, ठीक, तो यहाँ पर अभी देखो, इन्होंने AirDrop भी दिये थे Binance Exchange holders को, जो महाँ पर Binance Exchange पर जिसके भी account से तो, वहाँ पर 100-100 Trust Wallet Token सबको distribute हुए थे, अब दोस्तों यहाँ से हम चलते हैं और देख लेते हैं, यहाँ पर दूसरे Crypto Token का भी data और उसके बाद हम चलते हैं सीधे चार्ट पर, और वहाँ से चार्ट पर देखने की कोशिश करेंगे, दोनों को Technical Analysis करने की कोशिश करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर हम आ गए हैं TWT Token के चार्ट पर Binance Exchange का चार्ट है यहाँ पर और देखो के प्राइस तो एक ascending triangle की तरफ move करता चला जा रहा है और अपने resistance area के पास है जहाँ से इसको rejection मिल ला है और यहाँ से प्राइस थोड़ा सा नीचा आने कोशिश कर रहा है तो इसमें अगर थोड़े dip पर मिलता है थोड़ी बहुत buying बना सकते हैं लेकिन यहाँ पर किसी को भी buy yourself करने की advice बिलकुल नहीं है ठीक है बाकी कुछ लोग यहाँ पर इस level के उपर तूटने पर इसके break होने पर buying बना सकते हैं देखो अभी जो थोड़ा सा नीचे आ रहा है थोड़ा सा और डिप का इंतिजार कर लो डिप में आ सकता है अच्छा कासा थोड़ा सा नीचे मिल सकता है तो बहुत अच्छी बात है यहाँ पर देखो को तो यहाँ पर low लगाया था उसके बाद यहाँ कहीं पर yellow फिर यहाँ पर तो इस trend line का अच्छी संबान कर रहा है और इस जो horizontal line है यहाँ पर इसका भी अच्छी संबान कर रहा है तो शौड में अगर bowling गे दोस्तों यह level अगर break होता है तो तो काफी अच्छी से price उपर जाता दिख सकता है तो ध्यान करके थोड़ा से यहाँ पर trading करना लेकिन ध्यान से dip में मिलता है तो काफी अच्छा है तो parts में बाइं करना थोड़ो थोड़ो अपनी जो capital है अपनी जो पूंजी है आपको जिससे मानलों 50 US डॉलर से भाई करना है तो उसके 4 हिस्से कर लेना ठीक है 12-13 US डॉलर के 12-13 डॉलर से एक बर भाई कर लिया फिर थोड़ो सा dip में है फिर भाई कर लिया फिर थोड़ो सा dip में है फिर भाई कर लिया फिर थोड़ा सा उपर गया नीचे के कुछ भी हुआ तो चार पाड़ में बाई करके बैड़ गए अपनी किसमत आजमाने तो यहां पर देख लेना और यह अच्छा कासा उपर जा सकता है कहां तक जा सकता है अगर यह लेवल ब्रेक होता है दोस्तों यहां पर अगर यह लेवल ब्रेक होता है तो प्राइज आपको अच्छा कासा उपर जाता है दिख सकता है पहला टार्गेट होगा हमारा 1.4 उसके बाद दूसा टार्गेट होगा हमारा तीन यूएस डॉलर का काफी अच्छा है यहाँ पर देखो यह शॉट टम के मिड टम के टार्गेट है होल कर लोगे तो आगे अच्छा खाजा इलल जिख सकता है काफी एक बड़ा कॉंसेप्ट है टेस्ट वालेट का आज नहीं थोड़ ठीरेट करता हूं जिसे कि मैं अगर मैं अगर मैं नाम है अच्छा कासा आम है काफी कम प्राइस पर उसका-जिख वालेट कि बात करो है तो यह भी उतना ज्यादा ऊपर नहीं गया है और यहाँ से अगर इसकी राइंग की बाद करोगे तो टो टोड़ मार्केट कैप के साब से 235 राइंग है और 3.19 परसेंट लगबग 3.19 परसेंट अब गया है और अगर यहां पर इसकी देखो मैक्समुम सप्लाई देखते हो तो लगबग यह है और टोटल सप्लाई भी इतनी ही है तो अच्छी खासी है और थोड़ा सा देखो यहां पर अगर घनकेटिञा है आघर मार्केट की बात करते हो तो बाइन्स पर इस्टेट है तीनो पर में उसके गेट.io पर लिस्टेड है ओपेनोशन पर लिस्टेड है buckets जाकर देख सकते हो बेंकर पैनकेक सुट से सको सुएब कर सकतें डबब बबी एन्बबी खजरीए ठीक है तो यहा चार्ट देखते हैं ओवर्वियू के ऑप्शन पर चल कर तो थोड़ा सा चार्ट भी आप देखो कि काफी इंट्रेस्टिंग चार्ट यहाँ पर आपको लगेगा और किसी ने भी आपको इसके तरफ ध्याना करशित आपका नहीं किया क्योंकि मुझे से लगता है देखो यहा मास्क है ट्रेस्ट वालेट है एसेपी है उसके अलावा भी काफी वालेट है जो बीस का माध्यम बनेंगे लेकिन जो जाद मशूर वालेट है वो यही है ट्रेस्ट वालेट या मेटा मास्क या फिर एसेपी ठीक है तो एसेपी यूँ मशूर है क्योंकि इसने भी अपना ए अच्छे से अब यहाँ पर दुस्तो चार्ड को अगर देखो कि तो क्या लिखाई पर लहका है मैं दिखाता हूँ जब इसे पर मैं मार्किंग कर दू हम तो अच्छे समझ माइगा है प्राइज एक रेंज में प्राइज अगर गौर से देखो के तो प्राइज एक रेंज में दोस्तों इस रेंज का ब्रेक आउट अगर हुआ उपर के साइड तो बहुत अच्छे खासे उपर की रिजल दिखा सकता है देखो यहां पर एक चीज बताता हूँ कि जब कोई चीज में अभी जिसे कि क्रिप्टो कंसी का जब बेर रन चल लाता है नहीं क्रिप्टो कंसी का जब उतार चल लाता है इतने यूट्यूबर्स जो इंफुलेंसर हैं इंडिया के उसमें हम देख रहे तो उसमें कोई बिटकोईन को और सबसे बड़ी चीज यह होती है कि इतने 400 रुपए में 500 रुपए में इतनी चीज़े खरीद लो यह कॉणसेप्ट क्या है भाई कोई चीज खरीद लें क्यों खरीद लें माचलक पे तो बहुत सी चीज़ें पढ़ई होती हैं रहा चलते हो तो बहुत सी पढ़ई होती हैं इटे पढ़ई होती हैं पत्थर पढ़ई होती हैं कुछ लोहे का सामान पढ़ई होता है खराब सरा आप कुछ और पढ़ई होता तो कैसा को उठाके घर ले आते हैं नहीं बस इतना ही बोलूँगा बाकी आप खुद समझदार हो तो सबसे पहले आप यह यहां पर यह खुद के अंदर खुद की पेडिक्शन करो कि कौन से गुरू जी ठीक है ठीक है उसके बाद चलो चलते हैं यहां पर इसको देखते हैं इसको all time high यहां पर दोस्तों मैं किसी की बुराई नहीं करता हूँ लेकिन दोस्तों कुछ चीज़े मुझे गलत लगती है क कि मैं सामने देख रहा हूँ कि आप सिफ डेटा दिखा दे रहे हो मुबाईल उपर नीचे करके काम की चीज़ बता नहीं रही हो जो लोग investment कर देंगे तो कैसे survive करेंगे अगर उनका investment गलत हो गया तो यहां पर यह चीज़ है बस otherwise क्योंकि यहां पर देखो काफी student आ रहे ह new beginners हैं काफी ladies हैं काफी लोग ऐसे हैं जिनके पास capital दादा नहीं है यहां पर आने की कोशिश कर रहे हैं तो मैं नहीं चाहता कि किसी तरीके का उनके साथ कोई उनको ऐसा mark दरशक मिले जिसको खुद नहीं कुछ आता हो तो यह चीज़ का ध्यान करो ठीक है जब कोई चीज अच्छी मिला करें जब आपको लगे कि हाँ आपने कोई diamond खोज लिया है YouTube हो या कोई भी social media का platform हो तो उसको तुरन शेयर किया करो तुरन शेयर करा करो ताकि जो और जिनको knowledge नहीं है उनको भी हो सके तो दोस्तों यहां पर देख सकते हो कि इसका all time high है 4.39 low है all time 0.96 cent यानि एक US डॉलर ठीक है तो अब चलो यहां से चार्ट पर चलते हैं सीधे देख लेते हैं तो दोस्तों यह आ गए safe pal token के उपर ठीक है चार्ट है यहां पर price का उसके बद बाइनेंस exchange का चार्ट है बाइन कर सकते हो देखो अपने resistance area से यह थोड़ा सा डाउन आ रहा है देखो यहां पर यह तिनी बड़ी candle वनी थी कि यहां पर चार्ट को बाकी चार्ट को यहां पर श्रिंग कर दिया तो हम इसको थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं तब आपको समझ में आएगा otherwise आपको समझ में नहीं आएगा देखो प्राइज यहां से इस तरह से चल रहा है जिसे कि यह आप समझ लोग कोई एक स्लोप है जिस पर आप चल लोग दीरे धीरे उपर चल रहा है ठीक है यहां पर देखो इसको resistance मिला यहां पर resistance मिला यहां पर resistance मिला अब यहां पर देखो कि ध्यान से अगर तो पॉइंट पर अब जिए बना रहा है लेकिन लोज जितने भी है वो पिछले लोज से ज़्यादा बना रहा है तो यहाँ पर बुल मार्किट में इस तरीके कंडिशन होती है कि प्राइज ऊपर ही जाता है अच्छा खासा देखो यहाँ पर कॉंसेप्ट है इसका जमीन पर यहाँ पर दोस्तों यह डेली चार्ट हो यहाँ पर देखो कि इस पॉइंट से इसको रियक्शन मिला है च्छा खासा देखो जितना डिप में मिलता है यह सेसपी टोकन की बात कर रहा हूं कि जितना डिप में मिलता है थोड़े थोड़ी बाइंग इसमें बनाते जाओ लेक आपके लिए कि मैं आपका स्क्रीनर हूँ मैं आपको बता रहा हूँ स्टॉक या क्रिप्टो कंसी छाट छाट के दे रहा हूँ आपको तो आसान कर रहा हूँ नो हजार क्रिप्टो कंसी हैं कहां तक उसको बैटके अनलाइस करोगे तो चलो यहाँ पर दोस्तो अब यह देख यह यानि 3.55 यूएस डॉलर का लेवल अगर ब्रेक करता है तो प्राइज लगबग कितना उपर जा सकता है आप अमेजन नहीं करोगे प्राइज जा सकता है नो यूएस डॉलर तक ठीक है अगर साड़े तीन यूएस डॉलर को ब्रेक करता है तो प्राइज नो यूएस डॉल पर ही concentrate करना होगा क्योंकि 4.39 पर इसका एक all time high भी है तो यहाँ पर हम समझ के चलेंगे ध्यान से ट्रेडिंग करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम सारे लेवल लेने की अचीव करने की कोशिश करेंगे लेकिन यहाँ पर दोस्तों दोनों ही बहुत बड़े crypto token है और इस पर जब जब डिप में मिलें जब जब आई करो थोड़ा थोड़ा ज़्यादा बड़ी holding ना बनाओ अपने आपका जो भी portfolio उसके recording holding बनाओ थोड़ी थोड़ी बनाओ अपडेट मिलता हूँ जब तक के लिए जय हिन जय भारत